Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने infrastructure के चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और आज उसमें जो हम टॉपिक पढ़ेंगे उसका नाम है health. Health आप सभी जानते हो health का मतलब क्या होता है। Health की जब मैं अगर आपसे नॉर्मल वे में पूछूं health क्या है तो आप बोलोगे यार फिजिकली स्ट्रांग होना हेल्थी है, health कहलाता है। जब हम लोग फिजिकली स्ट्रांग होते हैं, स्वस्थ होते हैं, उसे health कहते हैं, राइट। बीमारियां ना होना उसे health कहते हैं। बट हमारी बुक जो है एक वाइडर मीनिंग बताती है health का। Health क्या है? Health is a state of a complete physical, mental and social wellbeing. Health सिर्फ फिजिकली फिट होना नहीं बल्कि इसके साथ साथ मेंटली फिट होना भी है, यानी कि दिमागी तौर पर फिट होना, और सोशल वेलबींग, सोशली भी आपको फिट होना चाहिए, यानी कि रास्ते में निकलते किसी के भी चाटा मार दिया, नो, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। Health तीन सेंस में देखी जाती है, physical, mental and social wellbeing, and not merely the absence of disease और इन्फर्मिटी। यानी कि सिर्फ अगर आप बीमारियों से छुटकारा पा रखे हो तो आ, और आप ये सोचो कि आप हेल्दी हो, तो वो फुल डेफिनेशन health की नहीं है। Health का मतलब बीमारियों से सिर्फ छुटकारा पाना नहीं होता बल्कि physical, mental and social wellbeing होता है। तीनों सेंस में हम लोगों को स्ट्रांग होना होता है, ठीक है। तो health का एक वाइडर मीनिंग दिया गया है गाइस हम लोगों की बुक में, जो कि एक्चुअल मीनिंग है health का, हमें पता होना चाहिए, राइट। अब गाइस health के बारे में काफ़ी सारी बातें कही जाती है, तो बुक में हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं health के बारे में जो आपके, आपको पता होने चाहिए। काफ़ी बड़ा टॉपिक है ये हमारे, अ, चैप्टर का, जिसमें health के काफ़ी कंसेप्चुअल नॉलेज आपको पढ़ने को मिलेंगे, लेकिन अभी हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं health के बारे में। Health is not only absence of disease. Health का मतलब बीमारियों से छुटकारा पाना सिर्फ नहीं होता। Health का मतलब होता है कि अगर मुझे कोई बीमारी नहीं है और मैं कहूँ कि अरे मैं तो हेल्दी हूँ, तो सिर्फ इतना हेल्दी होना नहीं है, बल्कि किसी पर्सन को उसका पोटेंशियल जानना, वो क्या कर सकता है, वो क्या काम कर सकता है, उसके अंदर क्या नॉलेज है, वो हेल्दी कहलाता है। समझ रहे हो ना मेरी भावनाओं को? सेकंड, health का मतलब क्या है? Growth and development of the nation. कैसे कह सकते हैं हम ये? देखो, जब एक पर्सन हेल्दी होता है तभी वो काम करता है, जब वो काम करता है वो दो देश के लिए प्रोडक्टिविटी में, प्रोडक्शन में हेल्प करता है, उसी की वजह से हमारा देश जो है वो आगे बढ़ पाता है। तो देश की ग्रोथ के लिए भी उधर की मैन पावर का, उस देश की जनसंख्या का, पॉपुलेशन का हेल्दी होना ज़रूरी है। इम्प्रूव एफिशिएंसी एंड प्रोडक्टिविटी, बता दिया ये चीज़। अगर वहाँ की मैन पावर हेल्दी होगी, एफिशिएंट होगी, तभी वहाँ पर प्रोडक्टिविटी होगी, एफिशिएंसी और आएगी। कब? जब वहाँ के लोग हेल्दी होंगे। अगर बीमार पड़े हैं भैया, हम तो बीमार पड़े हैं, क्या काम करें, बीमारी पर ही सारा ध्यान जाएगा। इसलिए बीमारी से अगर हमें ध्यान हटाना है, बीमार नहीं होना है, अगर बीमार है तो हमारा ध्यान वहीं लगा रहेगा, इसलिए हमें अपने आप को बीमारियों से दूर रखना चाहिए। तो वो कैसे रख सकते हैं? अच्छा खाओ पियो और जियो, उसी से बीमारी। तो health जो होती है गाइस, एक्चुअल में अगर इनफॉर्मल उसमें जाऊँ, पर्सनल आपसे बात करूँ, तो health सबसे बड़ा धन माना जाता है। पैसा ज़रूरी है लेकिन health धन वो है जो पैसे से कई गुना बढ़कर है, क्योंकि अगर आप हेल्दी हो, आपका शरीर स्वस्थ है, दिमागी तौर पर स्वस्थ हो, तभी आप आगे कमाने की सोच पाते हो, राइट। तो हमारा सबसे बड़ा जो धन कहा जाता है वो हमारा शरीर होता है। इसके बाद guys responsibility of a government, health system को ऑपरेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? गवर्नमेंट की। गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सारी health की जो फैसिलिटी है वो असेसेबल हो टू दी पॉपुलेशन, लोगों को फैसिलिटीज मिल सके, not define in a single measure. इसका मतलब हम किसी देश के जब health को देखते हैं कि कोई किसी देश के लोग कितने हेल्दी हैं, तो सिर्फ एक चीज़ को देखकर नहीं देखते, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। जैसे वहाँ का डेथ रेट क्या चल रहा है, वहाँ पे infant mortality rate, infant mortality rate किसे कहते हैं? एक साल से छोटे जो जन्मे बच्चे होते हैं उनकी डेथ कितनी हो रही है। इसी पर सिर्फ नहीं डिपेंड करते गाइज, हमारी जो एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी है उस पर भी डिपेंड करती है। तो सिर्फ एक चीज़ से हम मेजर नहीं कर सकते कि ये देश तो बड़ा हेल्दी है, सारी चीज़ों के पहलुओं को देखा जाता है तभी हम एक देश के बारे में, वहाँ के बारे में जज कर सकते हैं। तो health को कभी भी आप सिंगल मेजर से जज नहीं कर सकते। health जो होता है गाइस वो हमारे देश में health की फैसिलिटी को दिखाता है। जैसे हमारे देश में कितने हॉस्पिटल्स हैं, कितने बेड्स हैं, कितनी नर्सेज हैं, कितने डॉक्टर्स हैं, कितनी मशीन्स हैं, जिससे हमें health में डिजीजेस से बचाया जा सकता है, मतलब हेल्दी बनाया जा सकता है, डिजीजेस से बचाया जा सकता है। इसलिए कहा जाता है, मतलब बहुत सही बात ये लिखी है बुक में, mere presence of health infrastructure is not sufficient. यानी कि अगर हमारे पास सारी चीज़ें हैं, सिर्फ इतना होना सफिशिएंट नहीं है to have a healthy people, it should be accessible to all people. यानी कि हमारे पास सारी चीज़ें हैं, सुविधा है, वो सफिशिएंट नहीं होता जब तक कि सब लोगों को उन सारी चीज़ों की फैसिलिटी नहीं मिल पाती। तो अगर आप हमारे इंडिया में देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा हमारा health में infrastructure इम्प्रूव हुआ है। आफ्टर इंडिपेंडेंस काफ़ी चेंजेस आए हैं, लेकिन वो चेंजेस हमारी इंडिया जो है गाइस वो सेकंड मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री है चाइना के बाद, और यहाँ पर सभी को health की फैसिलिटी देना पॉसिबल नहीं हो पा रहा। तो इसके ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है जो मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी कि किस तरीके से हमारे इंडिया में health के ऊपर काम किया गया है, कितने लोग हैं जो अर्बन और रूरल एरियाज में रहते हैं लेकिन उनके पास health की फैसिलिटी कितनी अवेलेबल है, तो उन पर हम अगली वीडियो में बात करेंगे। लेकिन health का एक जो वाइडर सेंस ऑफ मीनिंग था, आई होप आप लोगों को समझ आया होगा, और अगर समझ आया तो लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को, और अगर नहीं किया है। उसके अलावा गाइस आप लोग अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.